ओम शांति। आज आपका 107 दिन का वरदान, ईश्वरीय वरदान में आज परमपिता परमात्मा हमें अपने ओरिजिनल स्टेज, हमारे आदि स्वरूप की याद दिलाते हैं। आदि मतलब जैसे हम कहते हैं आदि देव, आदि मानव, एडम, हमारा ओरिजिनल स्वरूप जब मैं एक आत्मा परम धाम में थी, मुक्ति में थी, और हम सब आत्माएँ जो भी आप सुन रहे हैं, हम सब आत्माएँ जब परम धाम में थे तो हम अपने ओरिजिनल स्वरूप में थे, हम पवित्र थे। और उसके पहले हम कलयुग में थे, पिछले वाले कलयुग में, क्योंकि ये चक्र है जिसका ज्ञान हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं कि हम इस चक्र में कितनी बारी आ चुकी हैं आत्मा, और बार बार इस चक्र में आकर के हमने विस्तार किया है, कहीं जन्म लिए हैं, कहीं संबंध बनाए हैं, कभी माँ बने, कभी माँ बाप बने, कभी बच्चे बने, कभी कुछ बने, लेकिन वो सारा विस्तार किसके अंदर है? वो सारा ज्ञान मुझ आत्मा बीज में है, क्योंकि एक बीज के अंदर ही सारा ज्ञान होता है। तो परमात्मा कहते हैं कि जब मैं आत्मा मुक्त होती हूँ, बिना शरीर के होती हूँ, परम धाम में, आप जब बिना शरीर के होते हैं परम धाम में, तो आप पवित्र होते हैं और आपके अंदर सारे गुण, सारी शक्तियाँ होती हैं। तो देखें आज परमात्मा विस्तार में लेके जाते हैं कि उस स्टेज पे हमें कैसे पहुंचे और उस स्टेज का महत्व क्या है। तो बाबा कहते हैं आवाज से परे की स्थिति, आवाज से परे की स्थिति, ये दुनिया है आपका परम धाम से दूर, क्योंकि हमें जाना है परम धाम। हम आए हुए हैं इस धरती पर जिसको साकार मनुष्य लोग कहते हैं, फिजिकल वर्ल्ड, जहां पर आवाज ही आवाज है। आपको कान मिला हुआ है शरीर के द्वारा तो आप सुन सकते हैं, लेकिन जब आप आत्मा शरीर छोड़ करके मुक्ति में जाएंगे तो वो कौन सी दुनिया में जाएंगे? जहां कोई आवाज नहीं है, जिसको कई धर्मों में आप परम धाम, आत्मा का, आत्मा की दुनिया, निर्वाण धाम, ब्रह्मलोक या इत्यादि नामों से जानते हैं। तो परमात्मा कहते हैं आवाज से परे की स्थिति, जब उस स्थिति में रहते हैं, जब हम मेडिटेट करते हैं, जब हम परम धाम को याद करते हैं, तो ये दुनिया की बातें भूलना, दुनिया की चीज़ें भूलना, संबंधों को भूलना, ताकि हम शांति की स्थिति में जा पाएं, आवाज़ से परे जा पाएं और कई अनुभूतियां कर पाएं जो कि ये पांचों कर्मेंद्रियां हमें उस अनुभूति से दूर कर देती हैं। मैं आत्मा हूं, लेकिन आत्मा महसूस करना ये पांचों कर्मेंद्रियों के कारण नहीं हो पाता। तो राजयोग मेडिटेशन में हम वो एक अनुभूति करते हैं, हम एक ऐसी प्रैक्टिस करते हैं ताकि हम आत्मिक स्थिति में रह करके पांचों कर्मेंद्रियों के सुख से दूर हो जाएं और अति इंद्रिय सुख में जाएं। तो फिर बाबा कहते हैं आवाज से परे की स्थिति में स्थित हो सर्व गुणों, जो हमारी ओरिजिनल क्वालिटीज थी जब हम बिल्कुल प्योर थे, वो सारे गुण कौन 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 से थे हमारे अंदर, जो कि आज हम खो चुके हैं क्योंकि अपने आप को शरीर समझ चुके हैं।
तो हमारे अंदर लोभ आ गया है, अहंकार, घृणा आ चुकी है। ये परमात्मा कहते हैं, जब तुम मुक्ति में थे, मेरे साथ मेरे घर में थे, तो तुम्हारे अंदर पवित्रता था, प्रेम था, सुख था, शांति थी, आनंद था, सब कुछ था, भरपूर थे और तुम रेडी थे फिर से धरती पर उतर करके वो सारे सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी से अपने कर्म करने के लिए, जिसको स्वर्ग कहा जाता है। मैंने तुम्हें भरपूर बनाया था, पवित्र बनाया था, फिर तुमने जन्म लिए सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग और तुम मैले हो गए। और कलयुग के अंत में मैं फिर से आकर के तुम्हें फिर से उस युग में आकर के, गुप्त युग में आकर, जिसको संगम कहते हैं, आकर फिर से पवित्र बनाता हूँ, फिर से तुम्हें मुक्ति में लेके जाता हूँ, फिर से तुम बीज जैसे बन जाते हो, मतलब कि ओरिजिनल अनादि स्वरूप में पवित्र बन के जाते हो वापस। तो बाबा कहते हैं आवाज से परे की स्थिति में स्थित हो। होना कैसे है? राजयोग मेडिटेशन के द्वारा। सर्व गुणों का अनुभव करने वाले मास्टर बीज रूप भवा। मैं आत्मा बीज हूँ, परमात्मा बीज है, लेकिन मैं उनका बच्चा होने के कारण मैं आत्मा मास्टर बन गई। बच्चा जैसे बीज में सारा वृक्ष समाया हुआ होता है, बीज के अंदर क्या होता है? सारा वृक्ष, बीज के अंदर ही सारा ज्ञान होता है कि वो वृक्ष कितना ऊंचा जाएगा, उसके अंदर कितनी टाल टाली आएंगी, कितने फल आएंगे और कब वो वृक्ष फिर से पुराना होकर के जड़जड़ीभूत हो जाएगा। तो वैसे ही आवाज से परे की स्थिति में, परम धाम की याद में, राजयोग में आवाज से परे की स्थिति कि मुझे कुछ नहीं सुनना, कुछ नहीं देखना, कुछ नहीं बोलना, मुझे अपने छठी इंद्रिय से सारा ज्ञान लेना है परमात्मा का, वो स्थिति से परे की स्थिति में संगम युग के सर्व, ये युग दुनिया के हिसाब से कलयुग चल रहा है, लेकिन परमात्मा ने बताया ये संगम युग चल रहा है, बहुत गुप्त युग, जहां आत्मा और परमात्मा का मिलन हो रहा है। आत्मा जो थकी हुई है वो परमात्मा से सारे गुण, सारी शक्तियां भर रही है अपने अंदर। ऐसा युग के सर्व विशेष गुण अनुभव में आते हैं। आवाज से परे की स्थिति में संगम युग के सर्व विशेष गुण अनुभव में आते हैं। मास्टर बीज रूप बनना अर्थात मैं आत्मा मास्टर बीज रूप जब बन जाती हूँ उसका मतलब क्या है? अर्थात सिर्फ शांति नहीं, ये कि मेडिटेशन में बैठे सिर्फ शांति ले ली बस हो गया, शांति नहीं, लेकिन शांति के साथ ज्ञान। ज्ञान नहीं होगा तो हमारे कर्म बुरे हो जाएंगे और कर्म बुरे होने के कारण फिर से हम पाप कर्म करने से शांति हमारी भंग हो जाती है। तो उसके साथ ज्ञान की भी जरूरत है। साथ ज्ञान, अति इंद्रिय सुख, ये इंद्रियों के सुख से परे वाला सुख, आत्मिक सुख जो परमात्मा से ही मिल सकता है, वो सुख की अनुभूति करना भी बहुत जरूरी है। अति इंद्रिय सुख, प्रेम, परमात्मा से प्रेम लेना। मनुष्य से तो प्रेम ले लेकर आत्मा थक चुकी है, वो प्रेम झूठा प्रेम हो चुका है, अपवित्र प्रेम। लेकिन आत्मा का परमात्मा के साथ प्रेम, जिसमें कोई जिस्म की बात ही नहीं होती, वो प्रेम का अनुभव करना, आनंद, शक्ति आदि आदि बहुत सारी चीजें हैं। सर्व मुख्य गुणों का अनुभव करना बहुत जरूरी है, क्योंकि सारे जो अनुभव होंगे वही हम आत्माएं परम धाम लेके जाएंगी और फिर से जब चक्र में आएंगी तो वही अनुभव के अनुसार, वही संस्कारों के अनुसार हम कर्म करना शुरू करेंगी स्वर्ग में। यह अनुभव सिर्फ स्वयं को नहीं होता, यह अनुभव सिर्फ स्वयं को नहीं होता। जब आप मेडिटेशन में बैठते हो आपको शांति सुख मिलता है तो सिर्फ आप ही अनुभव नहीं करते, लेकिन आप क्या करते हैं देखें, बाबा कहते हैं सिर्फ आपको ही नहीं होता, लेकिन परमात्मा कहते हैं ये अनुभव सिर्फ स्वयं को नहीं होता, लेकिन अन्य आत्माएं भी उनके चेहरे से, अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो आपके चेहरे से सर्व गुणों का अनुभव करती हैं। तो अगर आप उदास हैं तो और आत्माएं उदास, अगर आप सुखी हैं, शांत हैं, खुश हैं तो औरों को भी वो महसूसता आपके द्वारा आपके चेहरे से होती है। एक गुण में सर्वगुण समाये हुए रहते हैं। जैसे अगर आपके अंदर धैर्यता है, अगर आपके अंदर पेशेंस है, वो धैर्यता होने के लिए आपके अंदर सहनशीलता होने की ज़रूरत है और मधुरता होने की ज़रूरत है। तो अगर धैर्यता आ गई आपके अंदर, इसका मतलब आपके अंदर सहनशीलता भी आ चुकी है और मधुरता भी आ चुकी है। तो इसी के साथ में आज इसके बारे में आप सोचें, परमपिता परमात्मा कहते क्या हैं, गहरी बातें, और आपका दिन शुभ हो, आप तंदुरुस्त रहें और आप घर में रहें सेफ्टी से। ओम शांति।